हाय दोस्तों, आठ बज चुके जैसे कि आप सभी को पता है, हर शाम आठ बजे हम Indian army studio चैनल पर लाइव क्लास लेते हैं। आज आ गए आपका फिर से फौजी सर, और आप सभी को पता है जिस दिन भी आपका फौजी सर क्लास लेगा एकदम धुआंधार, एनर्जीदार और शानदार शानदार क्वेश्चन इंक्लूड करता है। तो आज भी बहुत ही मस्त मस्त क्वेश्चन हमने आज इंक्लूड किया है। आज सिर्फ और सिर्फ जीके का क्लास चलेगा, जो कि बहुत बार आपकी इंडियन आर्मी के एग्जाम में जो जो क्वेश्चन पूछा गया है बार बार, और आपके एग्जाम में आने का नाइन्टी परसेंट चांस होगा, सिर्फ और सिर्फ वही हम जीके का क्वेश्चन आज डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं हम आज की फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन एकदम शानदार सा क्वेश्चन पूछा है कि National Defence Academy is located at, जिसे भाई एनडीए के नाम से जाना जाता है, वो कहां पर स्थित होता है आपको बताना है।
की ओर।
तो होगा भाई खड़कवासला में स्थित होता है नेशनल डिफेंस एकेडमी, जो कि पुणे महाराष्ट्र में स्थित होता है, ठीक है, इसका भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं हम दो नंबर क्वेश्चन की ओर। दो नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which is the most powerful upper chamber in the world, यानी कि दुनिया का सबसे पावरफुल अपर चेंबर कौन सा है आपको बताना है। तो होगा भाई भाई देखो अमेरिका सेनेट होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन भी होगा दो नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम तीन नंबर क्वेश्चन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन पूछा है कि largest fresh water lake in India is, यानी कि भारत का सबसे बड़ा ताजे पानी का झील कौन सा है आपको बताना है। तो भारत का सबसे बड़ा ताजे पानी का झील जो होगा वो उलार लेक होगा, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि भारत के सबसे बड़ा मानव निर्माण मतलब लेक यानी कि झील कौन सा है, तो सबसे बड़ा मैन मेड झील जो होता है वो भाई गोविंद सागर होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। ऑप्शन भी होगा तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Wimbledon is a place connected with, यानी कि विंबलडन जो है वो किसके साथ संबंधित है, तो विंबलडन जो होता है वो लून टेनिस के साथ संबंधित होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी होगा चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम पांच नंबर क्वेश्चन की ओर। पांच नंबर क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से कौन सा जोड़ी जो है वो गलत जोड़ी है आपको बताना है। हिंदी में लिखना हमने भूल गया है, फिर भी मैं आपको बोल देता हूं कि निम्न में से कौन सा जोड़ी जो है वो गलत है आपको बताना है। तो देखो ऑप्शन ए बी सी ये तीनों सही है, इस तीनों को ईमानदारी से आप नोट जरूर कर लेना। और लंदन जो होता है वो आप सभी को पता है टेम्स नदी के किनारे स्थित होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी गलत होगा, पर पांच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो बढ़ते हैं हम छह नंबर क्वेश्चन की ओर। छह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which country is known as the gift of Nile, यानी कि किस देश को जो होगा वो नील के उपहार के रूप से जाना जाता है। तो नील के उपहार के रूप से जो होगा वो इजिप्ट यानी कि मिस्र देश को जाना जाता है नील के मतलब नील के उपहार के रूप से, ठीक है। और नील नदी जो होता है वो दुनिया का सबसे बड़ा नदी होता है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नदी जो होता है वो अमेज़न होता है, ठीक है, इसका भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं हम सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन पूछा है the first man to say the the sorry question ये पूछा है the first man to set foot on the moon was, यानी कि चंद्रमा पे पहला पैर रखने वाला कौन सा आदमी था, तो चंद्रमा पे पहला जाने वाला व्यक्ति जो होगा वो नील आर्मस्ट्रांग होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन भी होगा सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन पूछा है the currency of Bangladesh is, यानी कि बांग्लादेश की मुद्रा का नाम क्या है आपको बताना है। तो बांग्लादेश की मुद्रा का नाम जो होता है वो टाका होता है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि बांग्लादेश की राजधानी का नाम क्या है, तो बांग्लादेश की राजधानी का नाम जो होता है वो ढाका होता है। और भारत का नेपाल का और जो होता है देखो मतलब भारत, नेपाल और जो श्रीलंका का होता है, सॉरी भारत, नेपाल, श्रीलंका और पाकिस्तान का मुद्रा जो होता है वो भाई रुपीज होता है, ठीक है। इसका ध्यान रखना बेहद जरूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 23 फरवरी 2020 के एग्जाम में भी आया था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, देखो इसका आप जरूर आंसर करो, अच्छे से पढ़ो और आंसर जरूर करना, ठीक है। तो नौ नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन ये पूछा है कि at present at India do not request visa for visit which of the following country, यानी कि वर्तमान में भारत का कोई नागरिक हो तो वो किस देश में जाने के लिए जो होगा वो कोई भी वीसा की जरूरत नहीं होता है, तो होगा भाई भूटान को, ठीक है। अगर आप भारत का नागरिक हो और अगर आप भूटान में जाना चाहते हो तो कोई भी वीसा की जरूरत नहीं होता, बस एक छोटा आईडी बना के आपको पास मिल जाएगा और वहां से आप जा सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who among the following Indian has receive Nobel prize in economics, यानी कि भाई निम्न में से किस भारतीय को जो होगा वो अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है, तो होगा भाई देखो अमर्त्य सेन को, अमर्त्य सेन को जो होगा वो अर्थशास्त्र यानी कि नोबेल पुरस्कार, नोबेल के सॉरी अमर्त्य सेन को जो होगा वो इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र के लिए जो होगा वो नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। और मादर टेरेसा को जो होगा वो शांति के लिए मिला था और मादर टेरेसा भारत का पहला महिला जो था उसको नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि highest sports award of our country is, यानी कि हमारे देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है। पिछले वीडियो हमने इस बारे में डिस्कस कर रखा है, इसलिए हम ऑप्शन वाइज सारा डिस्कस करते हैं ताकि भाई आपका एक क्वेश्चन से भाई चार पांच क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो होता है वो भारत का सबसे मतलब बड़ा मतलब स्पोर्ट्स यानी कि खेल का पुरस्कार होता है, ठीक है। इसका भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following cup trophy does not belong to tennis, यानी कि निम्न में से कौन सा ट्रॉफी कप और ट्रॉफी जो होता है वो टेनिस के साथ संबंधित नहीं होता है। तो देखो ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऑप्शन डी जो होता है वो टेनिस के साथ संबंधित नहीं होता है। विंबलडन कप मतलब देखो विंबलडन कप, डेविस कप और फेड कप जो होता है ये टेनिस के साथ संबंधित होता है, पर ऑप्शन डी जो होगा वो टेनिस के साथ संबंधित नहीं होगा, यानी कि बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। अगर आपको क्वेश्चन इस तरह से पूछ ले कि देखो मतलब Azad Shah cup, Nehru gold cup ये हॉकी के साथ संबंधित होता है और क्रिकेट के साथ रणजी ट्रॉफी होता है और डेविस कप जो होता है वो लून टेनिस के साथ संबंधित होता है। तो बढ़ते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Rover cup is associated with, यानी कि रॉबर कप जो होगा वो किस खेल के साथ संबंधित होता है। तो रॉबर कप जो होता है वो ऑप्शन ए फुटबॉल के साथ संबंधित होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Jaspal Rana is associated with which of the following game, यानी कि जसपाल राणा जो होगा वो निम्न में से किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है आपको बताना है। तो जसपाल राणा जो होता है वो शूटिंग के साथ संबंधित होता है, ठीक है। और टाइगर वुड्स जो होता है वो गोल्फ के साथ संबंधित होता है और अर्जित वाडेकर जो होता है वो क्रिकेट के साथ संबंधित होता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं हम पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which मतलब with which game knockout is related, यानी कि किस खेल के साथ जो होता है वो नॉकआउट रिलेटेड होता है, तो नॉकआउट जो होता है वो बॉक्सिंग के साथ संबंधित होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर। सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Zubin Mehta the famous music composer is the which of the मतलब which country citizen, यानी कि जुबिन मेहता जो होगा वो प्रसिद्ध संगीतकार है, वो किस देश का नागरिक है आपको बताना है। तो जुबिन मेहता है हमारे गर्व के लिए बात है कि जुबिन मेहता जो होता है वो हमारे भारत देश का नागरिक होता है, ठीक है, नागरिक है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया एक म्यूजिक कंपोजर था, मतलब एक संगीतकार था, बहुत ही फेमस था, ठीक है। यानी कि सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा इंडिया, ऑप्शन भी होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which planet is called red planet, यानी कि लाल ग्रह के नाम से कौन से ग्रह को जाना मतलब जाना जाता है। तो लाल ग्रह के नाम से जो होगा वो मार्स यानी कि मंगल को जाना जाता है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो सबसे छोटा ग्रह जो होगा वो मरकरी यानी कि बुध होता है, और बुध यानी मरकरी जो होता है वो सूरज के सबसे नजदीक वाला ग्रह है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो सबसे बड़ा ग्रह जो होता है वो सैटर्न है, सॉरी जुपिटर यानी कि बृहस्पति होता है, और सैटर्न जो होता है वो दूसरे नंबर पे आता है, ठीक है। और पृथ्वी का जो होता है वो नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है। और अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, तो सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह जो होता है वो कौन सा होता है, वीनस यानी कि शुक्र होता है, ठीक है। इसका ध्यान रख लेना। और शुक्र जो होता है उन्हें पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी जाना जाता है, जुड़वा ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। तो बढ़ रहे हैं हम अठारह नंबर क्वेश्चन की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when was the period of eight five year plan of government of India, यानी कि भारत सरकार का आठवीं पंचशील योजना कौन से मतलब कौन से साल को हुआ था, कब हुआ था, तो होगा भाई उन्नीस सौ बिरानबे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानबे तक हुआ था, 1992 से लेकर 1997 तक हुआ था, यानी कि ऑप्शन सी होगा अठारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछा है the term grand slam is associated with which game, यानी कि ग्रैंड स्लैम जो है वो किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है आपको बताना है। तो ग्रैंड स्लैम जो होता है वो टेनिस के साथ संबंधित होता है, ठीक है। और अगर आपको क्वेश्चन है, अगर हालांकि आपके बुक में जो होगा वो राम सिंह में जो है वो भाई फुटबॉल करके दिखाएगा, तो पर ग्रैंड स्लैम जो होता है हमने नेट पे सर्च किया, गूगल में सर्च किया, तब टेनिस दिखा रहा है, ठीक है। तो टेनिस ही होगा राइट आंसर। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि हेडर रेड कार्ड किस खेल के साथ संबंधित होता है, तो हेडर रेड कार्ड जो होता है वो फुटबॉल के साथ संबंधित होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि in which state the Konark temple, यानी कि भाई कोणार्क मंदिर किस राज्य में है आपको बताना है। तो कोणार्क मंदिर जो होगा वो उड़ीसा राज्य में होता है, और माधुरीमलाई जो होता है वो तमिलनाडु में स्थित होता है, ठीक है। इसका भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं हम इक्कीस नंबर क्वेश्चन की ओर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Almatti situated on which river, यानी कि अलमेती किस नदी पर स्थित है आपको बताना है। तो अलमेती जो होगा वो कृष्णा नदी पर स्थित होगा, ठीक है। और अलमेती जो अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि अलमेती कौन से राज्य में स्थित होता है, तो अलमेती जो होगा वो भाई कर्नाटक राज्य में स्थित होता है। और कर्नाटक राजधानी का राजधानी जो होता है वो बेंगलुरु होता है, और कर्नाटक में जो भाषा बोला जाता है वो कन्नड़ा भाषा बोला जाता है, ठीक है। इसका ध्यान रख लेना है।
जो जो बच्चे भाई फौजी भाई को लाइक करता है, फौजी भाई को पसंद करता है, इस वीडियो को जरूर लाइक करना मेरे भाई। मैं हूं फौजी, आपको भी बनाऊंगा फौजी। बस Indian army studio चैनल पे हर शाम आठ बजे आप लाइव क्लास अटेंड करते जाओ, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको फौजी बनने से, कोई नहीं रोक सकेगा मेरे भाई, इस दुनिया में कोई नहीं होगा अगर हर रोज आप हमसे आठ बजे लाइव क्लास अटेंड करते रहे तो। तो इसलिए बोलता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन जरूर दबा देना। अगर आपका सपना है एक फौजी बनना, भारतीय सेना में दाखिल होना, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना भाई, क्योंकि इस चैनल से बढ़िया कोई आपको नहीं पढ़ाएगा। तो बढ़ते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। बाईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि in which state Farakka barrage situated, यानी कि फरक्का बांध जो है वो किस शहर में स्थित है, सॉरी किस राज्य में स्थित है। तो फरक्का बांध जो होगा वो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित होता है। और पश्चिम बंगाल की राजधानी जो होता है वो कोलकाता होता है। और कोलकाता जो होता है वो हुगली नदी के तीर पर स्थित होता है। और कोलकाता मतलब पश्चिम बंगाल की भाषा जो होता है वो बांग्ला होता है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि विक्टोरिया मेमोरियल ईडन गार्डन कहाँ पर स्थित है, तो ये दोनों चीज़ जो होता है वो कोलकाता में स्थित होता है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि भारत का सबसे बड़ा डेल्टा यानी कि बद्वीप कौन सा है, तो भारत का सबसे बड़ा डेल्टा जो होता है वो सुंदरबन होता है, जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित होता है। और सुंदरबन जो होता है वो भाई रॉयल बंगाल टाइगर के लिए फेमस होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम तेईस नंबर क्वेश्चन की ओर। तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when was ISRO establish, यानी कि इसरो का स्थापना कब हुआ था। तो इसरो का स्थापना जो हुआ था वो उन्नीस सौ उनसत्तर में हुआ था, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुआ था। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि भारत के तौर से पहला कौन व्यक्ति था जो भाई मतलब महाकाश में गया था, अंतरिक्ष में गया था, स्पेस में गया था, तो होगा भाई राकेश शर्मा। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि राकेश शर्मा अंतरिक्ष में कौन से साल को गया था, तो होगा भाई 1984 में गया था। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि भारत का पहला फर्स्ट सैटेलाइट कौन था, तो भारत का पहला सैटेलाइट यानी कि उपग्रह जो होगा वो आर्यभट्ट होगा। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि भारत का पहला उपग्रह जो होगा वो कौन से साल को छोड़ा गया था, तो आर्यभट्ट जो होगा वो उन्नीस सौ पचहत्तर साल में छोड़ा गया था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर। चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि इनकलाब जिंदाबाद स्लोगन वाज गिवन बाय, यानी कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा जो होगा वो किसके द्वारा दिया गया था, तो इनकलाब जिंदाबाद के नारा जो होगा वो भगत सिंह के द्वारा दिया गया था, यानी कि ऑप्शन ये होगा चौबीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। और बढ़ते हैं हम आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। और जाने से पहले जो जो बच्चे जो है वो भारतीय सेना को अगर पसंद करते हो, इंडियन आर्मी को पसंद करता है, तो लाइक करना इस वीडियो को, क्योंकि भाई मैं हूं फौजी, आपको भी बनाऊंगा फौजी। बस Indian army studio चैनल पर हर शाम आप आठ बजे लाइव क्लास लेते रहो, इसलिए बोलता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन दबा देना, ये बिल्कुल फ्री है। इससे क्या होगा, आपके फोन में तुरंत आठ बजे जब भी हम लाइव क्लास लेंगे आपके फोन में नोटिफिकेशन चला जाएगा, यही होता है फायदा, ठीक है। तो पच्चीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Sukhna lake situated on which river which state, यानी कि शुक्ला झील जो है वो किस मतलब राज्य में स्थित है, तो शुक्ला झील जो होगा वो भाई चंडीगढ़ में स्थित होता है, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि सांबा लेक, पुष्कर लेक कौन से राज्य में स्थित होता है, तो होगा राजस्थान में होता है। मणिपुर जो होता है वो लोकताल लेक जो लोकताल झील जो होता है वो मणिपुर में स्थित होता है। और भीमताल झील जो होता है वो उत्तराखंड में स्थित होता है, ठीक है। उत्तराखंड की राजधानी जो होता है वो देहरादून होता है। आज हमारा वीडियो यहाँ पर खत्म होता है। अगर आप में से कोई बच्चे को वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक करना, इस फौजी भाई को जरूर लाइक करना। मैं हूँ फौजी, आपको भी बनाऊंगा फौजी। बस हर शाम आप हमसे आठ बजे LIVE CLASS लेते रहो। अगर आप भी चाहते हो हर शाम हमसे आठ बजे LIVE CLASS ले तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन जरूर दबा देना। अगर आप में से कोई बच्चा मतलब कोई दोस्त, अगर आपका कोई दोस्त इंडियन आर्मी की तैयारी करेगा या आने वाले टाइम पे करना चाहते हो तो इस वीडियो को उन तक शेयर करो। हम आप आज हम हम आज हम आपसे विदा लेते हैं, कल मिल जाएंगे पक्का शाम आठ बजे। देखना मत भूलना Indian army studio चैनल को।